पिछले वीडियो में मैंने आप लोगों को बताया था कि आप अपना कॉलेज और subject kaise change कर सकते हैं Purnea University के अंदर, लेकिन दोस्तों वो वीडियो बनाने के बाद मुझे बहुत सारा कमेंट ये आया कि सर कौन सा subject लें, कौन सा कॉलेज आखिर हम लोगों को मालूम कैसे चलेगा कि कौन सा subject और कॉलेज लें। तो दोस्तों आज की इस वीडियो में जो जो अगर उसको सुधार कर ली है वो भी इस वीडियो को तो प्लीज़ एंड तक देखें, और जो अभी तक Change नहीं किया वो इस वीडियो को तो देखे ही, ठीक है। काफ़ी इंपॉर्टेंट वीडियो होने वाला, अगर एक भी आपसे गलती हो जाती है, छोटी सी मिस्टेक हो जाती है, तो हो सकता है दोस्तों इस बार एडमिशन ना हो, या फिर दोस्तों आपको बाद में दिक्कत या परेशानी बहुत ज़्यादा हो सकती है, ठीक है। इसलिए इस, इस वीडियो को सिर्फ एंड तक देखिए। तो दोस्तों कल के वीडियो से यानी कि पिछले वीडियो से तो आप लोगों को मालूम हो गया होगा इस बार कॉलेज और subject सिर्फ आर्ट्स वाला स्टूडेंट Change कर सकता है, साइंस, कॉमर्स और जिसका एडमिशन हो चुका है ये तीनों लोग नहीं कर सकते, सिर्फ आर्ट्स वाला, वो भी जिसका एडमिशन नहीं हुआ है सिर्फ वही अपना कॉलेज और जो है subject दोनों Change कर सकते हैं, ठीक है। इसलिए आप लोगों को पूरा वीडियो देखने का जरूरत नहीं है, मैं आपको शुरू में बता दिया हूं। तो दोस्तों इस वीडियो में मैं आपको फुल प्रोसेस बताऊंगा, कौन सा subject ले, कौन सा कॉलेज लें, तो इससे हो सकता है वीडियो थोड़ा लंबी बन सकती है, बस वीडियो को आप लोग आखिर तक देखिए। उससे पहले अगर चैनल पर पहली बार आए तो दोस्तों चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, क्योंकि Purnea University का कोई छोटी से छोटी नोटिस या फिर बड़ा से बड़ा नोटिस जारी होता है दोस्तों आपको इस चैनल पर सबसे पहले मिलता है। तो सिंपली दोस्तों आपको गूगल या फिर क्रोम ओपन करना है, जैसा कि आप लोगों को मालूम होगा, मैं आपको फटाफट से थोड़ा सा स्टेप बता देता हूँ जो नया देख रहे हैं, ठीक है। उसके बाद दोस्तों आपको Purnea University सर्च करना होगा। Purnea University सर्च करने के बाद दोस्तों आपको ऑफिशियल साइट पर जाना है, purneauniversity.ac.in, ठीक है। ये साइट पे जाने के बाद आपको एडमिशन लॉगिन तक जाना है, अगर जिसको आता है वो वीडियो को स्किप थोड़ा सा कर सकते हैं। उसके बाद एडमिशन 2020 पे आपको जाना है, जैसे कि मैंने गया। उसके बाद दोस्तों आपको नीचे वाला ऑप्शन पे आना है, पोर्टल वाला, ठीक है। जैसा कि दोस्तों आप लोग यहाँ पर देख सकते हैं, BA candidates can change their college and course option, यानी कि बीए कैंडिडेट जो आर्ट्स में है वही सिर्फ अपना कॉलेज और कोर्स ऑप्शन Change कर सकता है, ठीक है। तो दोस्तों आपको एडमिशन लॉगिन से पहले यहाँ नीचे आ जाना है सीट्स अवेलेबिलिटी में। दोस्तों यहाँ मैं आपको बताऊंगा आपको कौन सा कॉलेज लेना चाहिए और कौन सा subject लेना चाहिए, ठीक है, क्योंकि आपका मैं आपको शुरू से बताता हूँ। सबसे पहले आपको सीट्स अवेलेबिलिटी पे जाना है, ठीक है। जैसे कि मैं यहाँ पर गया, यहाँ जाने के बाद दोस्तों आपको डिग्री चुनना है, subject ग्रुप चुनना है, डिस्ट्रिक्ट चुनना है। अब डिग्री क्या होता है, subject ग्रुप क्या होता है, डिस्ट्रिक्ट क्या होता है। दोस्तों देखिए इस बार जो कॉलेज और ऑप्शन यानी कि कॉलेज और subject जो Change करने का आया है वो सिर्फ आर्ट्स वालों के लिए ही आया। आर्ट्स वाले का मतलब क्या है, अगर आपका हिस्ट्री subject है तो आप पॉलिटिकल ले सकते हैं, ज्योग्राफी ले सकते हैं, या फिर इकोनॉमिक्स ले सकते हैं। इकोनॉमिक्स है तो और अदर subject ले सकते हैं, लेकिन आर्ट्स में ही आपको लेना होगा, ऐसा नहीं कि आप कॉमर्स या फिर साइंस में जा सकते हैं, ठीक है। तो आपको डिग्री में वही subject चुनना होगा, जैसे कि आप यहाँ पर देखिए आपको वही subject चुनना होगा जो आर्ट्स के अंदर आता है। ऐसा नहीं कि दोस्तों देखिए नीचे में यहाँ पर कॉमर्स भी है, बीएससी भी है, तो ये वगैरह नहीं चुनना। आपको क्या चुनना है, जैसे कि जिसको जनरल अगर subject लेना है, जनरल मैं आपको दो ऑप्शन लेके करूंगा। सबसे पहले जनरल लेके करता हूं, तो जनरल पे आप क्लिक कीजिएगा। जैसे ही आप जनरल पे क्लिक करते हैं उसके बाद फिर आपको subject ग्रुप चुनना होगा, ठीक है। फिर subject ग्रुप चुनते हैं, बीए जनरल चुन लिए, बीए मतलब आर्ट्स। उसके बाद हमें subject ग्रुप चुन लिया, उसके बाद आपको डिस्ट्रिक्ट चुनना है। डिस्ट्रिक्ट आप जो भी डिस्ट्रिक्ट नज़दीक है आपका वो डिस्ट्रिक्ट चुनना है, ऐसा नहीं कि पूर्णिया चुन लिए, ठीक है। कटिहार, अररिया, किशनगंज कुछ भी चुन सकते हैं। मैं यहाँ पर सिंपली पूर्णिया चुनता हूँ। उसके बाद आपको शो पे क्लिक करना है। जैसे आप शो पे क्लिक करते हैं यहाँ पर आप देखिए vacant seats of BA general arts group for district Purnia, Purnia यानी कि जो बीए जनरल में है, बीए जनरल का सीट आपको दिखा रहा है वैकेंसी टोटल सभी कॉलेज का, जो कि Purnea पूर्णिया डिस्ट्रिक्ट में है। यहाँ आप देखिए कितना कॉलेज है टोटल। कॉलेज देखिए दोस्तों एक दो तीन चार पाँच छः सात, टोटल सेवन कॉलेज है, जिसमें से सभी कॉलेज में चालीस तीस तीस इतना इतना करके सीट है। और दोस्तों वैकेंट सीट जो है टोटल वैकेंट मतलब टोटल खाली सीट इतना है, यहाँ पर अट्ठाईस है, यहाँ पर तीस है, यहाँ पर तीस, यहाँ पर तीस, यहाँ पर तीस, चालीस, लगभग सारा सीट खाली है। जी हाँ दोस्तों, जनरल में क्यों खाली है, क्योंकि आप जानते हैं जैसे कि सब कोई आजकल ऑनर्स ही ले रहा है, जिस कारण दोस्तों जनरल खाली, इसलिए हो सकता है अगर आप लोग जनरल subject लेना चाहते हैं तो जनरल भी ले सकते हैं। सिर्फ आप वीडियो को देखिए ध्यान से, मैं फिर आपको बताऊंगा कैसे लेना। उसके बाद अगर आप और कोई अदर subject चुनना चाहते हैं, जैसे कि मैं बी ए जनरल चुना, अब अगर आप ऑनर्स इकोनॉमिक्स चुनना चाहते हैं, ऑनर्स हिस्ट्री चुनना चाहते हैं तो सर्च अनदर पर क्लिक कीजिएगा, ठीक है। जैसे कि मैंने सर्च अनदर पर क्लिक किया, उसके बाद दोस्तों आपको डिग्री पे क्लिक करना है। सिंपली डिग्री पे जैसे ही क्लिक किए, अब आपको जो subject चाहिए, जैसे कि मैं यहाँ पर अभी इकोनॉमिक्स ले रहा हूँ, ठीक है, बीए इकोनॉमिक्स, बीए इंग्लिश, आप ये सब ले सकते हैं क्योंकि बीए आगे में लगा हुआ आर्ट्स में। तो जैसे कि दोस्तों मैं यहाँ पर बीए इकोनॉमिक्स ले लिया, उसके बाद आपको subject ग्रुप चुनना है, तो ये तो एक ही ऑप्शन आएगा इकोनॉमिक्स। उसके बाद दोस्तों आपको डिस्ट्रिक्ट चुनना है, जो भी डिस्ट्रिक्ट आपका नज़दीक है सबसे पहले वो चुनना है, ठीक है। तो फिर मैंने सॉरी मैं यहाँ पर पूर्णिया ही चुनता हूँ, तो मैंने यहाँ पर पूर्णिया चुना, उसके बाद सौ पे क्लिक किया। जैसे ही दोस्तों मैं सौ पे क्लिक किया, अब यहाँ पर देख सकते हैं टोटल सीट खाली है कितना। सबसे पहले तो देखिए vacant seats of BA economics honours और पूर्णिया डिस्ट्रिक्ट पूर्णिया, यानी कि पूर्णिया का टोटल वैकेंट सीट दिखा रहा है बीए इकोनॉमिक्स में जितना भी सीट खाली है, ठीक है। आपको नीचे आ जाना, आप देखिए यहाँ पर पूर्णिया कॉलेज पूर्णिया में टोटल चौंसठ सीट था, जिसमें से मात्र एक सीट खाली है। वहीं पे पूर्णिया महिला कॉलेज में चौंसठ में दस खाली है, ठीक है। वहीं पे दोस्तों आप यहाँ पर देखिए गवर्नमेंट डिग्री कॉलेज में कितना खाली है, सैंतालीस खाली है। वहीं पे दोस्तों गवर्नमेंट डिग्री कॉलेज बाईसी का जो कॉलेज है उसमें इक्यावन सीट खाली है, ठीक है, चौंसठ में। इसी तरह से आप देखिए सारा सीट दे सकते हैं। यहाँ पर एक एजे महिला कॉलेज बन बन की है, जिसमें से चौंसठ में से पचपन सीट खाली है। तो आप देखिए दोस्तों आप क्या करना है, जैसे कि बी ए जनरल में पहले पहले बताया, उसके बाद मैं इसमें बताया, आपको सिंपली करना क्या है, जिस कॉलेज में सबसे ज़्यादा सीट खाली है, जैसे कि आप देख सकते हैं गवर्नमेंट डिग्री कॉलेज धमधा, इसमें सैंतालीस सीट खाली है। वहीं पे गवर्नमेंट डिग्री कॉलेज बायसी, इसमें इक्यावन सीट खाली है। तो दोस्तों जिस कॉलेज में सबसे ज़्यादा सीट खाली है उसी subject में जिसमें आप एडमिशन लेना चाहते हैं वो कॉलेज को आपको सबसे पहले देना है। बस इतना ही मैं कर रहा हूँ। जैसे कि आप लोगों ने जनरल में देखा तो जनरल में तो लगभग सभी कॉलेज का सीट खाली है, ठीक है। तो जनरल में आप कोई भी मतलब कि कॉलेज दे सकते हैं, यानी कि कोई भी कॉलेज, यानी कि पूर्णिया जिला में है तो उसमें भी कोई भी कॉलेज दे सकते हैं। यानी कि सिंपली दोस्तों मेरा कहने का मतलब ये है कि आप सबसे सबसे पहले अपना सीट देख लिए, जो भी आपको जिला में एडमिशन लेना है, किसी को किशनगंज में लेना है, किसी को पूर्णिया में लेना है, किसी को कटिहार में लेना है। मान लेते हैं मुझे पूर्णिया में लेना है, पूर्णिया में मैंने सर्च किया, उसके बाद जो subject में एडमिशन लेना चाहते हैं वो subject चेक किए, ठीक है। तो subject जैसे कि हम इकोनॉमिक्स में एडमिशन लेना चाहते हैं, एक हो गया, दूसरा हम पूर्णिया में एडमिशन लेना चाहते हैं, दोनों हो गया। अब वो दोनों कॉलेज में हम ऑनर्स जैसे कि इकोनॉमिक्स ऑनर्स चुने हैं, तो दोस्तों यहाँ पर आप देख सकते हैं ऑनर्स में इतना सीट खाली है। अब हम क्या करेंगे, जब कॉलेज Change करेंगे अपना subject तो हम Change कर लिए इकोनॉमिक्स, ठीक है। जब हम कॉलेज Change करेंगे तो कॉलेज Change करने पर दोस्तों यहाँ पर देखिए सबसे ज़्यादा सीट जिसमें खाली है उसी में लेंगे, ठीक है।
जैसे कि दोस्तों मान लेते हैं आप लोग हिस्ट्री में अप्लाई किए हैं, हिस्ट्री में अप्लाई किए हैं तो सिंपली सबसे पहले आपको हिस्ट्री ऑनर्स का ही यहाँ पे देखना है। हिस्ट्री ऑनर्स का क्या देखना है, जैसे कि आप हिस्ट्री ऑनर्स में अप्लाई किए थे, हिस्ट्री ऑनर्स यहाँ पे सर्च किए, अब हिस्ट्री ऑनर्स का टोटल इसी तरह करके दोस्तों टोटल सीट आ जाएगा और टोटल वैकेंसी सीट आ जाएगा, ठीक है। अब आपको वहाँ पर सिर्फ subject नहीं Change करना, subject तो आपका हिस्ट्री रहेगा। अगर आप subject नहीं Change करना चाहते हैं, मान लेते हैं अगर आप हिस्ट्री में ही एडमिशन लेना चाहते हैं तो सिंपली सिर्फ आपको कॉलेज Change करना है। आप कॉलेज कैसे Change करना है तो सिंपली दोस्तों यहीं से आपको देखना है कि कौन सा कॉलेज में सबसे ज़्यादा सीट खाली है, उसी कॉलेज को लेंगे, ठीक है। मान लेते हैं दोस्तों थोड़ा वीडियो लंबी बन सकती है दोस्तों, सिर्फ वीडियो को आप लोग प्लीज़ समझिए प्लीज़, और इस वीडियो को शेयर जरूर कीजिएगा दोस्तों, काफ़ी इंपॉर्टेंट है वीडियो आप लोगों के लिए। दोस्तों देखिए, मान लेते हैं कोई इकोनॉमिक्स में अप्लाई किया था, ठीक है, इकोनॉमिक्स में अप्लाई किया था और वो subject इकोनॉमिक्स ही लेना चाहता है, वो subject नहीं Change करना चाहता, तो सिंपली क्या करेगा, इकोनॉमिक्स सर्च करेगा डिग्री में, उसके बाद फिर जिला, जो जिला में वो जाना चाहता है वो जिला सेलेक्ट करेगा। उसके बाद दोस्तों फिर यहाँ पर टोटल सीट और टोटल इसी तरह करके वैकेंट सीट और टोटल सीट आ जाएगा। तो जिसमें सबसे ज़्यादा वैकेंट सीट है उसी में जाना है। अगर आपको subject नहीं Change करना है तब, अगर आप subject जो subject change करना चाहते हैं, पहले आप पहले तो subject change करने से पहले दिमाग में बैठा लो कि अगर आप हिस्ट्री में अप्लाई किए तो क्या आप subject change करना चाहते हैं, क्या आप ज्योग्राफी में जाना चाहते हैं, क्या आप पॉलिटिकल साइंस में जाना चाहते हैं। अगर हाँ तो जो subject में आप जाना चाहते हैं वही subject आपको यहाँ मतलब कि चेक करना है। फिर से मैं दोस्तों आपको बता देता हूँ, थोड़ा सा प्लीज़ वीडियो थोड़ा लंबी बन रही है लेकिन मैं बता देता हूँ। देखिए मान लेते हैं दोस्तों आप पूर्णिया कॉलेज के मतलब Purnea University में अप्लाई किए, ठीक है, शुरू से सुनिए, Purnea University में आप लोग अप्लाई किए, Purnea University में अप्लाई करने के बाद दोस्तों मान लेते हैं और एक बात कि आप हिस्ट्री में अप्लाई किए हैं और आप अपना subject नहीं Change करना चाहते हैं। अगर आप नहीं Change करना चाहते हैं तो सिंपली आपको डिग्री में वही हिस्ट्री ऑनर्स ही चुनना है, यही मैं कह रहा हूँ। अगर आप नहीं Change करना चाहते तो हिस्ट्री ऑनर्स ही चुनना है। हिस्ट्री ऑनर्स चुनने के बाद subject ग्रुप चुनना है और जो जिला में आप एडमिशन लेना चाहते हैं, ऐसा नहीं कि दूर का जिला, जो जिला में आप एडमिशन लेना चाहते हैं वो जिला आपको चुनना है। वो जिला चुनने के बाद टोटल सीट और टोटल वैकेंसी सीट आ जाएगा। बाकी टोटल वैकेंसी सीट जो सबसे ज़्यादा सीट जिस कॉलेज में रहेगा वो वो कॉलेज आपको सबसे पहले ऑप्शन में देना है, क्योंकि आप जानते हैं टोटल पाँच कॉलेज सेलेक्ट करने का आता है, तो सबसे पहला कॉलेज में आपको सबसे ज़्यादा सीट जिसमें खाली वो देना है, ठीक है। अब सुनिए, जो जो subject change करना चाहते हैं, मान लेते हैं आप हिस्ट्री में अप्लाई किए हैं, अब आप इकोनॉमिक्स में जाना चाहते हैं, तो सिंपली दोस्तों जो subject आप लेना चाहते हैं वो subject आपको डिग्री में चुनना है, ठीक है। उसके बाद subject ग्रुप में भी वही subject यानी कि इकोनॉमिक्स से चुनना है। उसके बाद दोस्तों डिस्ट्रिक्ट में जो डिस्ट्रिक्ट आपका नज़दीक है वो डिस्ट्रिक्ट चुनना है। वो डिस्ट्रिक्ट चुनने के बाद मैं फिर से एक बार चुन लेता हूँ, ठीक है। उसके बाद मैं आप लोगों को अच्छा से समझा पाऊंगा। वो डिस्ट्रिक्ट चुनने के बाद दोस्तों सिंपली आपको जो है शॉ पे क्लिक कीजिएगा। शॉ पे क्लिक करने के बाद यहाँ पे टोटल सीट आ जाएगा, ठीक है। जैसे कि इसमें छियानबे सीट है M G M M college Katihar में, उसमें से मतलब टोटल छियानबे सीट है, तिरपन सीट खाली है, तो इस कॉलेज को हो सकता है हम पहले दें, ठीक है। सबसे ज़्यादा सीट खाली इसी में, तो इस कॉलेज को पहले देंगे। इसी तरह से आपको वो कॉलेज सबसे पहले देना है जिसमें सबसे ज़्यादा सीट खाली है, ये सिर्फ आर्ट्स वाले के लिए, ठीक है। अब सिंपली आपको बैक जाना है दोस्तों। अब आपको कॉलेज और subject change करने के लिए एप्लीकेशन लॉगिन पे क्लिक करना है, ठीक है। एप्लीकेशन लॉगिन पे क्लिक करने के बाद आपको यूजर नेम, पासवर्ड और कैप्चा पुट करना होगा, ठीक है। तो यूजर नेम जो भी दोस्तों आप जब अप्लाई किए थे वो यूजर नेम आपका होगा, मैंने पहले सेव करके रखा हूँ, ठीक है। उसके बाद सिंपली दोस्तों आपको यहाँ पर जो है अपना क्यू आर पुट करना है। अगर आप लोगों के पास पासवर्ड नहीं है तो आप लोग यूट्यूब पर जाकर सर्च कर सकते हैं। क्या आप लोगों को सर्च करना है, सिर्फ सर्च करना है Purnia University पासवर्ड फॉरगेट, तो मेरा वीडियो आप लोगों को मिल जाएगा। सिंपली दोस्तों आपको लॉगिन पे क्लिक करना है। लॉगिन पे क्लिक करने के बाद आपका यहाँ पर सबसे पहले नाम लिखा हुआ आ जाएगा और कॉलेज चेंज करने के लिए आपको सिंपली कॉलेज और कोर्स चॉइस में जाना है, ठीक है। यहाँ पर देख लीजिए कॉलेज choice, कॉलेज course choice में आपको क्लिक करना है। जैसे ही दोस्तों उस पर क्लिक करते हैं आप यहाँ पर आ जाते हैं। दोस्तों अब आप लोग डिसाइड कर लिए हैं कि आपको कौन सा subject लेना है, जनरल लेना है या फिर ऑनर्स लेना है। ऑनर्स में फिर कौन सा subject लेना है, इकोनॉमिक्स लेना है, हिस्ट्री लेना है, वो आपको चुनना है। तो सिंपली दोस्तों यहाँ पर मैंने ऑनर्स लेना है तो मैंने ऑनर्स सेलेक्ट कर लिया हूँ। उसके बाद यहाँ पर डिग्री मुझे जो है जो भी आप लेना चाहते हैं, economics, history, home science, music, जो भी लेना चाहते हैं। जैसे कि मैं यहाँ पर एंशिएंट हिस्ट्री लेना चाहता हूँ तो मैंने वो ऑलरेडी ले रखा है। उसके बाद दोस्तों यहाँ का यहाँ पर तो आपका एक ही ऑप्शन आएगा, जैसे कि वहाँ पर आप चेक करें तो उसी तरह से यहाँ एक ऑप्शन आएगा। मान लेते हैं अगर आप इकोनॉमिक्स लेना चाहते हैं तो सिंपली आपको यहाँ पर देखिए होम साइंस अगर लेना चाहते हैं तो होम साइंस पे क्लिक कीजिए। उसके बाद दोस्तों यहाँ पर मात्र एक ही ऑप्शन आएगा होम साइंस का, ठीक है। तो क्योंकि ये ये बी ए एंशिएंट हिस्ट्री लेना चाहता है तो ये एंशिएंट हिस्ट्री ले लिया। उसके बाद डिस्ट्रिक्ट आपको चुनना है। अब डिस्ट्रिक्ट जैसे जैसे मैं बताया दोस्तों बिल्कुल सेम टू सेम प्रोसेस है, सिर्फ डिस्ट्रिक्ट आप यहाँ से चुनिए। डिस्ट्रिक्ट जैसे कि मैं पूर्णिया चुनता हूँ, आप जो डिस्ट्रिक्ट आपका नज़दीक वो चुनना है। उसके बाद कॉलेज चुनना है। अब देखिए यहाँ पर आपका ऑप्शन आ रहा है कि इस subject में बी ए एंशिएंट हिस्ट्री में मात्र इतना ही कॉलेज खाली है, मात्र दो ही कॉलेज है, इसी दो कॉलेज में आप ले सकते हैं, ठीक है, बाकी और कॉलेज में नहीं ले सकते। लेकिन यहाँ पे थोड़ा सा पहले नीचे आ जाइए, यहाँ पर आप देखिए टोटल कितना कॉलेज है, पाँच। सबसे पहले आपको क्या करना है, सिंपली ये सारा कॉलेज रिमूव करना है। ये सब कॉलेज रिमूव करने के बाद जिस कॉलेज में सबसे ज़्यादा सीट खाली है वो कॉलेज को सबसे पहले सेलेक्ट करना है। उसके बाद जिसमें पहले आप एक कॉपी लीजिए, ठीक है, कॉपी में सारा कॉलेज लिख लीजिए। कॉलेज लिखने के बाद जिसमें सबसे ज़्यादा सीट खाली है वो सब कॉलेज आपको शुरू शुरू में लिख देना है। बाकी यहाँ पर नंबरिंग क्या करना है, सबसे पहला कॉलेज यानी कि जिसमें सबसे ज़्यादा सीट खाली है उस कॉलेज को यहाँ जोड़ना है। उसके बाद उससे कम है उसको यहाँ, उससे कम है उसको यहाँ, उससे कम है उसको यहाँ। और ये कॉलेज को रिमूव कैसे करना है, तो रिमूव पे आप क्लिक करेंगे डायरेक्ट रिमूव हो जाएगा, ठीक है। आपको करना कुछ नहीं है दोस्तों, ये कीजिएगा तभी आप लोगों का नाम मेरिट लिस्ट में आएगा, नहीं तो नहीं आएगा। तो एडमिशन लॉगिन के बाद शुरू से मैं आपको बताता हूँ, एडमिशन लॉगिन के बाद कॉलेज कोर्स चॉइस पे आप क्लिक कीजिएगा। कॉलेज कोर्स चॉइस पे क्लिक करने के बाद सबसे पहले आपको सारा कॉलेज रिमूव करना है। ये जितना भी कॉलेज आपको दिख रहा है ये कॉलेज रिमूव करने के बाद फिर आपको यहाँ पर आना है, यहाँ पर टाइप चुनना है जो भी आप subject लेना चाहते हैं, यहाँ पर डिग्री चुनना है, यहाँ पर subject चुनना है, ठीक है। subject डिग्री आप लोग तो समझ गए होंगे ना, जो ऑनर्स जनरल जो भी लेना चाहते हैं। उसके बाद डिस्ट्रिक्ट चुनना है, कॉलेज चुनना है। कॉलेज चुनने के बाद सिंपली दोस्तों सारा चीज़ चुनने के बाद आपको ऐड करते जाना है। और सबसे पहले कॉलेज कौन सा चुनना है उस subject का, सबसे पहले वो कॉलेज चुनना है जिस कॉलेज में सबसे ज़्यादा सीट खाली है, ठीक है। उसके बाद फिर उस कॉलेज, ऐसा मैं इसलिए बता रहा हूँ दोस्तों क्योंकि हो सकता है जिसमें ज़्यादा सीट खाली है उसमें आपका हो जाए, क्योंकि होता यही प्रॉब्लम है। अब आप बोलेंगे कि हम अगर तीसरा नंबर में उस कॉलेज को ले लेते हैं सबसे ज़्यादा सीट जिसमें खाली है तो क्या नहीं होगा। देखिए यही प्रॉब्लम है purnea University का, यही प्रॉब्लम है कि अगर उसमें कॉलेज में नहीं हुआ तो सेकंड में हो जाए। क्या इससे पहले सीट खाली नहीं था? कितना सीट खाली है? अभी भी बीस हज़ार सीट खाली है, लेकिन अभी भी एडमिशन नहीं हुआ। क्यों? यही कारण है। आप सबसे पहले उसी कॉलेज को ले जिसमें सबसे ज़्यादा सीट खाली है। मेरा बस आप लोगों से इतना ही रिक्वेस्ट है। दोस्तों इस वीडियो का शेयर कीजिए प्लीज़, काफ़ी इंपॉर्टेंट वीडियो है ये, मैं आपको एक एक स्टेप बताने का कोशिश किया हूँ। तो यहाँ पर दोस्तों ऐड करने के बाद फिर आपको नीचे आना है, सेव एंड कंटिन्यू पे, इस पर क्लिक करना है, इसको छोड़ना नहीं है। एक एक कॉलेज, जैसे कि एक कॉलेज यहाँ पर सेलेक्ट कर लिए फर्स्ट कॉलेज, उसके बाद सेव एंड कंटिन्यू पे सेकंड कॉलेज, उसके बाद सेव एंड कंटिन्यू पे। मैं दोस्तों इसलिए नहीं कर रहा हूँ क्योंकि मैंने ऑलरेडी चेक कर रखा है, इसका सारा चीज़ मैं पहले चेंज कर दिया हूँ, ठीक है, क्योंकि मैं पहले चेक करता हूँ उसके बाद फिर आपको बताता हूँ, ऐसा नहीं कि मैं पहले ही बना दिया हूँ वीडियो, ठीक है दोस्तों। तो उम्मीद करता हूँ ये वीडियो आपको काफ़ी अच्छी लगी होगी। दोस्तों चैनल को पहली बार आया तो दोस्तों चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, क्योंकि आप देख ही रहे हैं Purnea University का पल पल की खबर, पल पल की नॉलेजेबल वीडियो, जानकारी वाला वीडियो दोस्तों मैं इस चैनल पर सबसे पहले अपलोड करता हूँ। फिर मिलते हैं नए वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।